Hello kids, welcome back to my channel. तो आज मैं फिर से एक कहानी के साथ आ गई हूँ। तो आज की हमारी कहानी है खूंखार भूखे घोड़े की। तो चलो जल्दी से स्टार्ट करते हैं।
एक दिन राजा कृष्णदेव राय के दरबार में अरब देश का एक व्यापारी आया। उसके पास एक से बढ़कर एक अरबी घोड़े थे। व्यापारी ने हट्टे कट्टे और तंदुरुस्ती अरबी घोड़ों की राजा कृष्णदेव राय के सामने इतनी तारीफ़ की कि उन्होंने फ़ौरन उन घोड़ों को खरीदने का मन बना लिया। अच्छी कीमत देकर व्यापारी से सारे घोड़े खरीद लिए। व्यापारी खुशी खुशी वापस चला गया। महाराज बहुत खुश थे, लेकिन जब घोड़ों को रखने की बात सामने आई तो समस्या खड़ी हो गई। सारे अस्तबल पहले से ही भरे हुए थे, उनमें नए घोड़ों को रखने का स्थान नहीं। इस समस्या का निदान राजगुरु से सुझाया। राजगुरु ने महाराज को परामर्श दिया कि जब तक इस घोड़े को रखने के लिए एक नया अस्तबल तैयार न हो जाए, क्यों ना एक एक घोड़ा हम मंत्रियों और दरबारियों और प्रजा के बांट दें। वे उन घोड़ों की देखभाल करेंगे और उसके बदले हर महीने उन्हें स्वर्ण मुद्राएँ दी जाएँगी। महाराज को राजगुरु की ये सलाह जच गई और उन्होंने वह घोड़े अपने मंत्रियों और दरबारियों में बंटवा दिए। जो घोड़े बचे वो प्रजा में बांट दिए गए। महाराज का आदेश था, इसलिए सब लोग चुपचाप घोड़े लेकर अपने अपने घर चले गए। एक एक स्वर्ण मुद्राओं में उन घोड़ों को चारे का प्रबंध करना और उनकी देखभाल करना बहुत कठिन था, लेकिन वो राजसी घोड़े थे, इसीलिए उनकी देखभाल में कोई कोताही नहीं बरती जा सकती थी। सब अपना पेट काटकर घोड़ों की देखभाल करने लग गए। एक घोड़ा तेनालीराम को भी मिला। उसने वह घोड़ा अपने घर ले जाकर एक छोटी सी अंधेरी कुटिया में बाँध दिया। उस कुटिया में छोटी सी एक खिड़की बनी हुई थी। उस खिड़की से तेनालीराम रोज शाम थोड़ी सी सूखी घास घोड़े को खिलवा कर खिलाया करता था। घोड़ा दिन भर भूखा रहता था, इसीलिए जैसे ही शाम को खिड़की से सूखी घास देखता, लपट कर उसे खा जाता। दिन बीतते गए और वो दिन भी आया जब अरबी घोड़ों का अस्तबल बनकर तैयार हो गया। जिन मंत्रियों, दरबारियों और प्रजा के पास अरबी घोड़े थे, उन्होंने चैन की सांस ली। इतने दिनों में घोड़ों की देखभाल के कारण सबके घर का बजट बिगड़ गया था। कईयों पर तो कर्ज चढ़ गया था। खैर, वे घोड़े लेकर राजमहल पहुँचे। इधर तेनालीराम जब राजमहल पहुँचा तो उसका घोड़ा नदारद था। महाराज के पूछने पर वह बोला, महाराज क्या बताऊँ, वह घोड़ा बहुत ही ज़्यादा खूंखार हो गया है, किसी पर भी हमला कर देता है। मुझसे तो इतना साहस नहीं था कि उसके अस्तबल अस्तबल में घुस पाऊँ, इसलिए मैं उसे नहीं ले पाया।
महाराज कुछ कहते इससे पहले राजगुरु बोल उठे, महाराज, तेनालीराम की बात पर विश्वास नहीं किया जा सकता। अवश्य ही घोड़ा सही सलामत नहीं है, इसीलिए तेनालीराम बहाना कर रहा है। हमें वहां जाकर वास्तविकता का पता लगाना चाहिए। महाराज ने राजगुरु को कुछ सैनिकों के साथ तेनालीराम के घर जाकर घोड़ों को लाने का आदेश दे दिया। राजगुरु सैनिक लेकर तेनालीराम के घर पहुंच गए। साथ में तेनालीराम भी था। तेनालीराम ने उसे वह कुटिया दिखाई जहां घोड़ा बंधा हुआ था। राजगुरु जब कुटिया के पास पहुंचे तो तेनालीराम बोला, राजगुरु जी संभल के, घोड़ा सच में बहुत खूंखार हो गया है, आप पहले खिड़की से उसका मुआवना कर लीजिए। राजगुरु ने भी सोचा कि पहले खिड़की से ही मुआवना कर लेना उचित होगा। वह अपना मुंह खिड़की के पास ले गया। दिन भर से घोड़े ने कुछ खाया नहीं था। तेनालीराम शाम के समय ही उसे सूखी घास कर देता था, इसीलिए जैसे ही राजगुरु खिड़की के पास अपना मुंह लेकर गए, उनकी दाढ़ी को सूखी घास समझकर घोड़े ने मुंह में दबा लिया और खींचने लगा। राजगुरु दर्द से चीख पड़े। ये देख तेनालीराम बोला, मैंने कहा था ना राजगुरु जी कि घोड़ा बहुत खूंखार हो गया है। राजगुरु क्या कहते, बस दर्द से चीखते रहे और अपनी दाढ़ी छुड़ाने का प्रयास करते रहे, किंतु भूखा घोड़ा भी दाढ़ी छोड़ने तैयार नहीं था। आखिरकार सैनिकों द्वारा तलवार से दाढ़ी काटकर अलग कर दी गई, तब राजगुरु की जान छूटी। उसके बाद राजगुरु ने सैनिकों को आदेश दिया कि वह घोड़े को पकड़कर राजमहल ले चलें। घोड़े को राजमहल में महाराज के सामने ले जाया गया। राजा ने जब घोड़े को देखा तो आश्चर्यचकित रह गए। इतने महीने ढंग से कुछ खाने पीने को ना दिए जाने के कारण उसका शरीर सूख गया था और वह एकदम मरियल दिख रहा था। अपने घोड़े की यह हालत देखकर महाराज बहुत क्रोधित हुए और तेनालीराम से बोले, ये क्या हालत कर दी तुमने घोड़े की? तेनालीराम बोला, महाराज, एक स्वर्ण मुद्रा में है, इससे जितना दाना पानी दे सकता था उतना मैंने दिया। बाकी लोग आपके डर से अपना पेट काट काट कर घोड़े की देखभाल कर रहे। वे आगे कहता गया, महाराज, राज्य के राजा का धर्म प्रजा की देखभाल करना है, ना कि उसे अतिरिक्त बोझ डालना। इन घोड़ों की देखभाल करते करते और इनके बलवान व तंदुरुस्त बनाए रखने में आपकी प्रजा दुर्बल हो गई है। आप ही बताइए महाराज, क्या ये उचित है? महाराज को तेनालीराम की बात समझ आ गई और उन्हें अपनी भूल का एहसास हो गया। अपनी इस भूल के लिए उन्होंने सबसे क्षमा मांगी और इन महीनों में हुए खर्चों की भरपाई भी कर दी। तो इस कहानी से हमें क्या सीख मिली? इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि अच्छी तरह सोच विचार कर ही किसी निर्णय पर पहुंचना चाहिए।
Thank you for watching my video. Please subscribe my channel for coming video.